Good morning student, I am Iqbal Arfin and now you are watching YouTube channel I A G ENGLISH CLASSES. Students, आज का हमारा टॉपिक बहुत ही ख़ास है। जैसा कि हम लोग पिछले वीडियो में शुड का प्रयोग पढ़े थे। शुड का अर्थ होता है चाहिए। आज मैं फिर एक ऐसा modal verb बता रहा हूँ जिसका अर्थ भी चाहिए होता है। शुड की तरह उसका भी प्रयोग है, सेम टू सेम वैसा ही, लेकिन उसमें कुछ डिफरेंसेस हैं। शुड और अगला जो टॉपिक हमारा होगा वो है must. Modal verb must का प्रयोग मैं आपको बता रहा हूँ, जो शुड और must दोनों का मीनिंग सेम चाहिए होता है, पर दोनों में डिफरेंसेस है। तो इस वीडियो को आगे तक देखते रहें आप, लास्ट तक वीडियो को देखें, और जो लोग अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। और आइए अब चलते हैं must का प्रयोग कहाँ कैसे किस तरह से किया जाता है। तो डियर स्टूडेंट्स, हम लोग सबसे पहले जानेंगे must का मीनिंग। तो आप जानते ही हैं must का मीनिंग चाहिए होता है, बस इसमें ज़रूर और अवश्य शब्द का प्रयोग कर देना होता है और बिल्कुल शुड की तरह ही प्रयोग करेंगे। तो बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो ये है कि subject plus must plus verb one plus object, इस स्ट्रक्चर पे ही हमें must का प्रयोग करना होता है। Must का जब प्रयोग करेंगे तो हिंदी वाक्य किस प्रकार से होंगे, तो हिंदी वाक्य इस प्रकार से होंगे स्टूडेंट्स कि हिंदी वाक्य के क्रिया शब्द के अंत में अवश्य चाहिए या जरूर चाहिए शब्द दिया होगा। ठीक है, जैसा कि आप कह सकते हैं मुझे उनसे अवश्य मिलना चाहिए, उन लोगों को यहाँ अवश्य आना चाहिए, तुम्हें यह वीडियो अवश्य देखना चाहिए, बच्चों को घर पर अवश्य पढ़ना चाहिए। तो इस तरह के वाक्य के लिए आप ये modal verb must का प्रयोग करेंगे। यहाँ पे एक एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ, she must study at home, उसे घर पर, यहाँ हिंदी भी दिया हुआ है, उसे अवश्य घर पर पढ़ना चाहिए। इस तरीके से आप हिंदी ट्रांसलेशन, हिंदी सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट कर सकते हैं। और बाकी आप और भी कई तरीके से affirmative, negative, interrogative, interrogative negative, W H question, W H negative में भी इसको आप चेंज कर सकते हैं, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया है किस तरह से चेंज करना होता है। तो modal verb same to same वही स्ट्रक्चर पे यूज होगा। अब आइए must का प्रयोग जो है स्टूडेंट्स हम लोग कहाँ कैसे कैसे सिचुएशन में और किस किस सेंसेस में करते हैं। जी हाँ, must का प्रयोग भी सेम शुड की तरह है, लेकिन सेंस और सिचुएशन कुछ डिफरेंट होगा, थोड़ा सा उससे ज़्यादा बेटर, दमदार होगा, स्ट्रांग होगा, उस सेंस में हम इसका प्रयोग करेंगे। तो सबसे पहले must का जो प्रयोग करते हैं जिस सेंस में, उसका सबसे पहला पॉइंट हमारा ये है कि नेसेसिटी। नेसेसिटी का मतलब होता है आवश्यकता, ज़रूरत, और नेसेसिटी या फिर कंपल्सन, कंपल्सन मतलब बाध्य, यानी जिस हिंदी वाक्य से आवश्यकता, यानी किसी काम को करने की आवश्यकता हो या बाध्यता का बोध हो, तो वैसे वाक्य में हम must का प्रयोग करेंगे। एक example, you must join this class, तुम्हें इस क्लास को अवश्य शामिल होना चाहिए, यानी इस क्लास में आपको अवश्य शामिल होना चाहिए। ये बोध करा रहा है, ये वाक्य बता रहा है कि आपको आवश्यकता है, आपको ये करना जरूरी है। और कहीं ना कहीं इसका दूसरा अर्थ यह है कि आप बाध्य भी हैं ऐसा करने के लिए। तो जहां बाध्यता हो, जहां आवश्यकता हो, वहां must का प्रयोग। सेकंड पॉइंट है स्टूडेंट, स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी। जी हाँ, पॉसिबिलिटी में मैंने आपको और भी कई तरह के modal verb बताया है। जो लोग नहीं देख पाए हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन सभी का लिंक है, आप एक एक करके देख सकते हैं कि पॉसिबिलिटी के लिए हम कौन-कौन सा modal verb का प्रयोग करते हैं। Must का भी प्रयोग पॉसिबिलिटी के लिए होता है, लेकिन स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी के लिए। जैसा कि आप देखिए, he must be in the playground because he is not in the class. वह क्लास में नहीं है, है ना। यहाँ पे ये क्या बता रहा है, स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी ये बता रहा है कि वह अवश्य प्लेग्राउंड में होना चाहिए, उससे अवश्य प्लेग्राउंड में होना चाहिए क्योंकि वह क्लासरूम में नहीं है, क्लास में नहीं है। तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि वह क्लासरूम में नहीं है। तो जब क्लासरूम में नहीं है तो it means कि ये संभवतः बताया जा रहा है, ये संभावना व्यक्त किया जा रहा है कि वो जरूर प्लेग्राउंड में होगा, क्योंकि उसकी आदत है जब वो क्लासरूम में नहीं होता है तो खेलने चला जाता है। तो इस सिचुएशन में, इस सेंसेस में हम must का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है हमारा स्ट्रॉन्ग इंस्ट्रक्शन। जी हाँ, अगला पॉइंट हमारा है स्ट्रॉन्ग इंस्ट्रक्शन। इंस्ट्रक्शन का मतलब होता है निर्देश। किसी काम को करने के लिए आपको निर्देश दिया जाता है, डायरेक्शन दिया जाता है कि आप ऐसे नहीं ऐसे करोगे। तो स्ट्रॉन्ग इंस्ट्रक्शन जब देना हो तो वहाँ पर हम must का प्रयोग करेंगे। एक example, candidate, candidates must have their identity card. Candidates को <clears throat> जो है अपना आइडेंटिटी कार्ड्स यानी अपनी पहचान पत्र जो है अवश्य होना चाहिए। एक्चुअली ऐसा होता है कि जब भी आप कभी एग्ज़ाम देने जाते हैं तो जल्दीबाजी में कभी-कभी कुछ स्टूडेंट जो है वो आइडेंटिटी कार्ड भूल जाते हैं, नहीं ले जा पाते हैं। तो यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया जा रहा है कि candidates must have their identity card, उनका अपना जो है पहचान पत्र अवश्य होना चाहिए। चलिए अगला पॉइंट है हमारा स्ट्रॉन्ग प्रोहिबिशन। प्रोहिबिशन का मतलब होता है मनाही, मना करना, यानी जब कोई काम को मना करने के लिए कहा जाए उस सेंस में भी must का प्रयोग करते हैं, लेकिन स्ट्रॉन्ग प्रोहिबिशन यानी बहुत जोर देते हुए उसको मना किया जा रहा है कि बिल्कुल ये नहीं करनी चाहिए, एकदम अवश्य है कि आपको ये काम नहीं करनी चाहिए। तो जैसे यहाँ पे दिया हुआ है they must not fight in the class, उन लोगों को वर्ग में अवश्य नहीं लड़ना चाहिए। तो ऐसे वाक्य के लिए हम must का प्रयोग करेंगे, स्ट्रॉन्ग इंस्ट्रक्शन के लिए, स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी के लिए, स्ट्रॉन्ग प्रोहिबिशन के लिए ये जो वाक्य था ये स्ट्रॉन्ग प्रोहिबिशन का था, तो इसीलिए यहाँ पे हम must का प्रयोग कर रहे हैं। अगर ये स्ट्रॉन्ग प्रोहिबिशन नहीं रहता तो यहाँ पे आप Should का प्रयोग करते। अगला है point student, past form. Should को पास्ट फॉर्म में भी यूज किया जाता है, और जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में Should के प्रयोग में बताया था कि चाहिए शब्द के लिए मतलब Should का प्रयोग करते हैं, और Should को अगर पास्ट फॉर्म में ले जाएंगे तो चाहिए था हिंदी अर्थ हो जाता है। वहाँ यहाँ भी उसी तरीके से चाहिए था ही रहेगा, लेकिन अवश्य या जरूर शब्द जुटा रहेगा, मिला रहेगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे एग्जाम्पल है, he must have revised his chapter at home. मतलब यह होता है कि उसे अपने घर पर अपने पाठ्य का पुनर्अभ्यास अवश्य करना चाहिए था, करना चाहिए था, अवश्य करना चाहिए था जब होगा तो हम वहाँ पे must have plus verb three structure जो है ये पास्ट फॉर्म का होता है, ये प्रयोग करना होता है। चलिए अब आइए इस तरफ हम लोग आते हैं और स्टूडेंट्स आप देखेंगे अगला हमारा पॉइंट है स्ट्रॉन्ग एडवाइस। जी हाँ, एडवाइस के लिए आपको पता है कि हमने Should का प्रयोग करते हैं ना, एडवाइस के लिए हम लोग Should का प्रयोग करते हैं और Should से बेहतर मॉडल होता नहीं, लेकिन हाँ कहीं कहीं कुछ सिचुएशन में Should की जगह हम कोई और दूसरे modal verb का भी प्रयोग करते हैं। जैसा कि मैं अभी आपको बता रहा हूं कि अगर स्ट्रॉन्ग एडवाइस है तो वहां पे आपको must का प्रयोग करना होता है। They must learn ENGLISH, यानी आप उन लोगों को एडवाइस कर रहे हैं, सुझाव दे रहे हैं और साथ ही साथ जोर भी दे रहे हैं कि उन लोगों को अंग्रेजी अवश्य सीखनी चाहिए, यानी आपके सुझाव में एक दबाव, एक जोर भी है, एक स्ट्रॉन्ग एडवाइस है। चलिए अगला है strong moral obligation. Moral obligation जानते हैं नैतिक कार्य, नैतिक जो है कार्य करने का बोझ जो होता है उसको हम लोग मॉरल ऑब्लाइजेशन कहते हैं। नैतिक कार्य मतलब वो कि वैसा काम जिससे मनुष्य का, समाज का, देश का, सभी का भला हो, वैसे कार्य को हम मॉरल ऑब्लाइजेशन कहते हैं। और स्ट्रॉन्ग मॉरल ऑब्लाइजेशन के लिए must का प्रयोग किया जाता है। वैसे मॉरल ऑब्लाइजेशन के लिए आउट टू का प्रयोग होता है, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा इसका प्रयोग। फिलहाल स्ट्रॉन्ग मॉरल ऑब्लाइजेशन के लिए must का प्रयोग करेंगे। You must help your neighbours, इसका अर्थ हो गया कि तुम्हें अपने पड़ोसी की मदद अवश्य करनी चाहिए। पड़ोसी की मदद करना एक मॉरल ऑब्लाइजेशन है, लेकिन अवश्य करनी चाहिए, यह स्ट्रॉन्ग मॉरल ऑब्लाइजेशन है, इसीलिए यहाँ पे must का प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट है स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन। रिकमेंडेशन मतलब आप किसी को परामर्श दे रहे हैं, आप किसी को बता रहे हैं, एक तरह से सुझाव भी हो सकता है, आप बता रहे हैं कि आपको ये चीज़ करना चाहिए, आपको ऐसा करना चाहिए, तो वहाँ पे भी आप must का प्रयोग करेंगे जब आपका रिकमेंडेशन स्ट्रांग हो। तो रिकमेंडेशन स्ट्रांग कैसे होगा, जैसा कि एक एग्जांपल मैं यहाँ पे देखकर आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। He must go to that restaurant, उन, उसे उस रेस्टोरेंट में अवश्य जाना चाहिए। It means इसके पीछे एक सेंस है कि मैं, आप, मैं जो है उसको रिकमेंड कर रहा हूँ कि उसको उस रेस्टोरेंट में ही अवश्य जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि मेरा, अ, एक्सपीरियंस रहा हो, मेरा अनुभव रहा हो, मैं वहाँ गया था, मुझे वहाँ का सर्विस अच्छा लगा, वहाँ का फूड आइटम्स अच्छा लगा, वो सारा कुछ मुझे अच्छा लगा, तो मैं जो है कि उसको एक सुझाव दे रहा हूँ, उसको एक रिकमेंड कर रहा हूँ कि भाई आपको वहाँ अवश्य जाना चाहिए, है ना। <coughs> नेक्स्ट है ड्यूटी, कर्तव्य का बोध कराने के लिए भी must का प्रयोग करते हैं। जब आप कर्तव्य में जोर दे देते हैं, दबाव डाल देते हैं, उसको इम्फेटिक कर देते हैं, तब आप वहाँ पे जो है must का प्रयोग करेंगे। जैसा कि student must come at time. Actually अक्सर ऐसा होता है कि स्टूडेंट्स 10 मिनट 5 मिनट लेट हो जाते हैं, टाइम से आ नहीं पाते हैं क्लास में, तो बार बार उसको इंस्ट्रक्शन दिया जाता है, बार बार उसको समझाया जाता है, सुझाव दिया जाता है, उसका ड्यूटी बताया जाता है कि स्टूडेंट्स आपको समय पर आना चाहिए, लेकिन उसको वो फॉलो नहीं करते, तो वहाँ पे एक जोर देकर आप modal verb must का प्रयोग करके आप बोल सकते हैं कि student must come at time, छात्रों को समय पर अवश्य आनी चाहिए। तो यहाँ पर भी हम must का प्रयोग करेंगे। अब आइए must का एक स्पेशल जो है कि, अ, यूज मैं आपको बता रहा हूं कि must का प्रयोग नाउन के रूप में भी किया जाता है। जी हाँ, नाउन मतलब must तो modal verb है, लेकिन must को नाउन के रूप में भी प्रयोग करेंगे, और जब नाउन के रूप में प्रयोग करेंगे तो उस must के बाद कोई वर्ब का प्रयोग नहीं करना है। ओके, जैसा कि एग्जांपल आप यहाँ पे देख रहे हैं, English is must to get a good job nowadays. क्या कह रहा है कि आजकल अच्छी नौकरी पाने के लिए अंग्रेजी जरूरी है। यहाँ पे must का अर्थ होता है जरूरी, आवश्यक, है ना। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं क्या कि must के साथ मैंने कोई वर्ब नहीं लगाया है। हाँ, यहाँ पे टू गेट का जो प्रयोग किया गया है वो एक इन्फिनेटिव फॉर्म में प्रयोग किया, किया जा रहा है, ठीक है, उसका must से रिलेटेड नहीं। जैसे आप अगर आप to get a good job nowadays को अगर हटा दें तो यहाँ तक का सेंटेंस आपका क्लियर हो जाता है कि इंग्लिश is must मतलब अंग्रेजी जरूरी है, इतना से भी सेंटेंस कंप्लीट होता है। लेकिन मैंने कॉम्प्लीमेंट के लिए मैंने इसको जो है जो कम किया है ताकि आपका सेंस बिल्कुल क्लियर हो जाए कि English is must to get a good job nowadays. आजकल अंग्रेजी सीखना, आजकल नौकरी पाने के लिए अंग्रेजी जरूरी हो चुका है। तो स्टूडेंट्स आप इस तरह से देखें कि ये था must का प्रयोग, पिछले वीडियो में शुड का प्रयोग आपने पढ़ा। अब आने वाले वीडियो में मैं आपको आउट टू का प्रयोग बताऊंगा, जिसमें आउट टू का अर्थ भी होता है चाहिए। तो should, must और आउट टू तीनों का अर्थ चाहिए होता है। और आपको मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखें, और जो लोग अब तक नहीं देख पाए हैं वो हमारे वीडियो में, हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिछले वीडियो का सारा लिंक दिया हुआ है, आप एक एक करके सबको देख सकते हैं और लाइक कमेंट्स करें। जो आपको इस ये वीडियो कैसा लगा, किस तरह से लगा, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें और साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर भी करें अपने दोस्तों तक, ताकि उनको भी लाभ मिल सके, है ना। Thank you.